बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है Ameen Alam और आज की इस वीडियो में हम उन लोगों का एरर सॉल्व करेंगे जिनके पास ये मसला आता है कि जब भी वो Docker use करते हैं तो उन्हें sudo Docker use करना पड़ता है। मेरे पास भी फ़िलहाल यही इशू है। Docker इमेजेस में अगर चेक कर रहा हूँ मैं, तो भी मेरे पास एक परमिशन डिनाइड का एरर आ रहा है। अगर मैं इसे sudo Docker images check करूँगा तो ये एरर सॉल्व हो गया। इसी तरह से अगर मैं चेक करूँगा डॉकर वर्जन तो ये मुझे क्लाइंट एक्सेस दिखा देगा, लेकिन ये सर्वर एक्सेस दिखाने के लिए मुझसे sudo प्रेस करवाएगा। अब मैं sudo प्रेस करके इसे चेक करूँगा। इस मसले को किस तरह से सॉल्व किया जाए। जिस तरह से अभी मैंने डॉकर इमेजेस रन करा था तो sudo के साथ तो उसने रन कर दिया था और डॉकर इमेजेस ये सिर्फ रन नहीं कर रहा था। हम लोग क्या गलती करते हैं, हम एरर को रीड नहीं करते। क्यों रीड नहीं करते? इसने बोला सबसे पहले गॉट परमिशन डिनाइड, मतलब मेरे पास अभी यूज़र है Ameen Alam, इस Ameen Alam के पास इस फाइल की परमिशन नहीं है। कौन सी फाइल की? इसने मुझे बताया कि मेरे पास जो फाइल है ये var run docker dot sock, इस फाइल की मेरे पास परमिशन नहीं है। तो ज़ाहिर है जब मेरे पास फाइल की परमिशन है ही नहीं तो ये परमिशन डिनाइड का एरर आएगा, क्योंकि मैं रूट तो नहीं हूँ, मैं एडमिन नहीं हूँ। इस एरर को सॉल्व करने के लिए हमारे पास एक तरीका होता है sudo C H mod. C H mod क्या करता है, हमारे इस फाइल के एक्सेस के एक मोड चेंज कर देगा। हमें क्या कराना है, या तो ट्रिपल सेवन कर देंगे या ट्रिपल सिक्स कर देंगे, कोई मसला नहीं है, दोनों में हमारे पास काम होगा। हम ट्रिपल सेवन करते हैं। ट्रिपल सेवन की हमें परमिशन देनी है इस फाइल को। किस फाइल को? इस फाइल को। अब क्या होगा, अब जो मेरा Ameen Alam का यूज़र है उसके पास var run docker dot sock जो इसने मुझे एरर दिया था उसके मुताबिक इस फाइल की कम्प्लीटली परमिशन हो जाएगी। इसके अलावा और भी मेरे पास कहीं भी sudo का एरर आता है तो उस फाइल की मेरे पास परमिशन नहीं होती, तो इसी तरह से मैं चेंज मोड के ज़रिए उस फाइल की परमिशन हासिल कर सकता हूँ। अब जब मैं यहाँ इंटर करूँगा, अब मेरे पास डॉकर की कम्प्लीटली परमिशन आ गई है, रीड राइट एग्जीक्यूट। अब अगर मैं दोबारा से वही डॉकर इमेजेस sudo के अलावा यूज़ करूँगा, देखें ये शो होगा। अब मैं डॉकर वर्जन यहाँ चेक करूँगा तो मेरे पास क्लाइंट और इंजन दोनों आ गए। अब मैं डॉकर माइनस we भी चेक करूँगा, जब भी मेरे पास ओके आ रहा है, डॉकर कंटेनर एल एस भी आ रहा है, container L S minus A भी आ रहा है। इसके रिप्लेस में हमारा पी एस भी शो हो रहा है, पी एस माइनस ए भी शो हो रहा है। डॉकर की sudo की परमिशन मुझे मिल गई है। आप मेरी वीडियो को प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। और इसके अलावा मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, वो आप ज़रूर देखना। वो मैं बनाऊंगा डॉकर वॉल्यूम, और डॉकर वॉल्यूम को हम बहुत डीप में डिस्कस भी करेंगे और साथ साथ उसे प्रैक्टिस भी करेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग टॉपिक है डॉकर वॉल्यूम, उसे हम समझेंगे। शुक्रिया।